आलू परवल की बहुत ही टेस्टी सब्जी आज हम बनाकर तैयार करेंगे। अभी परवल बहुत अच्छे आ रहे हैं तो आप ये सब्जी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगी। सेम तरीके से बनाकर देखिएगा। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए मैंने यहाँ 250 ग्राम परवल को अच्छे से धोकर सुखा लिया है। अब हम परवल के दोनों साइड के किनारे कट कर लेंगे और चाकू की सहायता से इस तरह से छीलेंगे। छीलने वाले चाकू से मत छीलिएगा, वरना बहुत ही मोटा छिलका निकल जाएगा, वो वेस्ट हो जाएगा। और एक परवल के मैं चार टुकड़े कर रही हूँ। इस तरह से काट कर हमें तैयार करना है। परवल को काट कर तैयार कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे जिसमें मैं चार tbsp तेल ले रही हूँ। आप चाहें तो सरसों के तेल में भी ये सब्जी बना सकते हैं और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। सारे परवल तेल में डाल देते हैं। परवल को हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए, परवल पर हल्की सी कोटिंग आ गई है और ये बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इन परवल को बाहर निकाल लेते हैं। परवल को हमें डीप फ्राई करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। ऐसे फ्राई करके बनाएंगे तो भी सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। ये देखिए, परवल फ्राई होकर तैयार है। यहाँ हमने दो मीडियम साइज के आलू लिए हुए हैं। आलू को भी हमने अच्छे से धोकर कपड़े से पोंछकर सुखा लिया है। आलूओं को भी हम बचे हुए तेल में मीडियम फ्लेम पर सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लेंगे। आलू हमारे फ्राई होकर तैयार हैं। ये देखिए, इन पर भी बहुत ही अच्छी एक क्रिस्पी कोटिंग आ गई है। आलूओं को भी हम बाहर निकाल लेते हैं। ये देखिए, आलू परवल फ्राई होकर तैयार हैं। अब हम एक Masala paste बनाएंगे। इसके लिए मैंने एक बाउल में एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है। इससे सब्जी का कलर बहुत अच्छा आएगा। एक चम्मच किचन किंग मसाला लिया है। किचन किंग मसाले की जगह आप सब्जी मसाला भी ले सकते हो। पानी डालकर हम मसाले का एक अच्छा सा पेस्ट तैयार करेंगे। Masala paste तैयार है। अब हम ग्रेवी के लिए दो टमाटर, एक हरी मिर्च और एक इंच अदरक के टुकड़े को मिक्सर में पीसकर तैयार करेंगे। टमाटर मिर्ची का पेस्ट भी तैयार हो चुका है। अब हम कढ़ाई में एक से दो चम्मच तेल और डाल देते हैं। जब तक तेल गर्म होता है मैं बताती हूँ, मैंने यहाँ कुछ खड़े मसाले लिए हैं। दो लौंग, दो सूखी लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच जीरा, एक तेज पत्ता, एक दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा और दो इलायची जिसे मैंने खोल लिया है। सारे खड़े मसाले हम तेल में डाल देंगे और 10-12 सेकंड के लिए लो फ्लेम पर हम इन मसालों को भूनेंगे। इससे तेल में मसालों की खुशबू अच्छे से आ जाती है।
अब हम इसमें दो पिंच के करीब हींग डालेंगे और साथ ही मैंने यहाँ एक प्याज को बारीक काट कर लिया है, थोड़ा बड़े साइज का प्याज था। साथ ही हम ये सूखी लाल मिर्च भी डाल देते हैं। प्याज को अच्छे से सॉफ्ट होने तक मीडियम फ्लेम पर हम भून लेंगे। प्याज हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें मसाला का पेस्ट डाल देंगे। साथ ही मैं एक चम्मच पानी भी डाल देती हूँ। अब हम मीडियम फ्लेम पर इस पेस्ट को तेल अलग होने तक पका लेंगे। दो तीन मिनट का समय लगेगा। ये देखिए मसाला बहुत अच्छे से भुन गया है, चारों तरफ से तेल अलग हो चुका है। तो इस वक्त हम इसमें टमाटर वाला पेस्ट डाल देंगे। साथ ही एक से दो चम्मच पानी डाल देती हूँ। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यदि आप लहसुन डालना चाहें तो जिस वक्त हमने टमाटर पीसा था चार पांच कली लहसुन की भी पीस सकते हैं आप। अब हम इसमें पूरी सब्जी के हिसाब से नमक डालेंगे। मैंने लगभग एक छोटा चम्मच नमक डाला है। नमक को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इस ग्रेवी को तब तक पकाएंगे जब तक कि तेल अलग नहीं हो जाता। गैस का फ्लेम मीडियम रखिए। तो ये देखिए हमने लगभग पाँच से छः मिनट के लिए इस ग्रेवी को पकाया है और तेल बहुत अच्छे से सेपरेट हो चुका है। मसाला हमारा भुन गया है। तो हम इसमें एक चम्मच कसूरी मेथी और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। यदि आप ना चाहें तो गरम मसाला स्किप कर सकते हो, क्योंकि हमने काफ़ी खड़े मसाले भी सब्जी में डाले हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें फ्राई किए हुए परवल और आलू को डाल देते हैं और इन्हें हम दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि मसाला अच्छे से आलू और परवल पर कोट हो जाएगा। ये देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है, मसाला बहुत अच्छे से कोट हो गया है। अब हम इसमें लगभग एक कप पानी डालेंगे। मैंने यहाँ सब्जी में गर्म पानी डाला है। आपको जिस हिसाब से ग्रेवी चाहिए आप उस हिसाब से इसमें कम या ज़्यादा पानी डाल सकते हो। अभी मुझे ये बहुत ही गाढ़ा लग रहा है तो मैं यहाँ लगभग वन फोर्थ कप पानी और डाल देती हूँ। अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अब हम सब्जी को ढककर मीडियम टू लो फ्लेम पर लगभग सात से आठ मिनट तक पकाएंगे। तो देखिए मैंने सात आठ मिनट सब्जी को पका लिया था और हमारी सब्जी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। मुझे सब्जी का बस इसी तरह का टेक्सचर चाहिए था, ना तो बहुत ज़्यादा ग्रेवी और ना एकदम सूखी। इस पर हमने बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है। मिक्स कर लेंगे और इसे गर्मा-गर्म आप सर्व कीजिए चावल के साथ, चपाती के साथ, पराठा, जैसे आपको पसंद हो। बहुत ही अच्छी और स्वादिष्ट सब्जी बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, यदि आपको आलू परवल की ये सब्जी पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।